IPL 2019 Match 9 KXIPvsMI Punjab vs Mumbai Indians रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर पर छह रन से जीत हासिल करने के बाद मुंबई इंडियंस शनिवार 30 मार्च को पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन आईएस बिंद्रा स्टेडियम में Kings XI Punjab से भिड़ेगी। Kings XI Punjab के लिए शुरुआती दोनों मैच उतार चढ़ाव से भरे रहे। पहले मैच में राजस्थान रॉयल्स के जोस बटलर को मानकड़न करने के लिए कप्तान रविचंद्रन अश्विन की आलोचना हुई तो वही कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ दूसरे मैच में 30 गज के घेरे के अंदर चार खिलाड़ी नहीं रखने का खामियाजा टीम को भुगतना पड़ा, जिससे आंद्रे रसेल के आउट होने के बाद उस गेंद को नो बॉल करार दिया गया और आंद्रे रसेल ने धमाकेदार पारी खेलकर मैच का रुख बदल दिया। अश्विन की टीम इन सबको भूलकर मोहाली पीसीए स्टेडियम में नई शुरुआत करना चाहेगी। टूर्नामेंट अभी शुरुआती दौर में है और दोनों टीमों ने एक एक मैच में जीत दर्ज की है। इस लिहाज से मैच से पहले किसी भी टीम को कमजोर नहीं आंका जा रहा और मुकाबले पर सबकी करीबी नजरें होगी। IPL 2019 IPvsMI Punjab की नजरें मुंबई के खिलाफ वापसी पर। कब कहां कैसे देखें मैच। दोनों टीमों के आंकड़े। मुंबई और पंजाब के बीच अब तक 22 मुकाबले खेले गए हैं। इनमें से मुंबई ने 12 बार जीत दर्ज की। पिछले साल दोनों टीमें दो बार भिड़ी थीं और दोनों ही बार मुंबई को जीत मिली। मोहाली के आईएस बिंद्रा स्टेडियम पर दोनों टीमों के बीच सात मुकाबले हुए, जिसमें से मुंबई चार मैच जीती। कैसा रहा अब तक पंजाब का परफॉर्मेंस? Kings XI Punjab ने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ चौदह रन से जीत दर्ज कर अपने अभियान की शुरुआत की थी, लेकिन कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ आश्चर्यजनक रूप से चार बदलाव करने के बाद पंजाब 28 रन से हार गई थी। पंजाब के अहम खिलाड़ी है क्रिस गेल, डेविड मिलर और मयंक अग्रवाल। क्रिस गेल के पहले मैच में रनों की बदौलत ही पंजाब बड़ा स्कोर कर पाया था, लेकिन दूसरे मैच में गेल केवल 20 रन बनाकर आउट हो गए। इस मैच में गेल मजबूती के साथ वापसी करेंगे। गेल के आउट होने के बाद मयंक अग्रवाल ने चौंतीस गेंदों में अट्ठावन रनों की और मिलर ने 40 गेंदों में उनसठ रनों की पारी खेली, लेकिन ये दोनों पंजाब को जीत दिलाने वाले स्कोर तक नहीं ले जा पाए। इस बीच Kings XI Punjab के केएल राहुल की फॉर्म चिंता का सबब होगी। यदि वह अपनी फॉर्म हासिल कर लेते हैं तो किंग्स के लिए फायदा होगा। IPL 2019 DC VS KKR Delhi में हैट्रिक पर कोलकाता की निगाहें। कब कहां कैसे देखें मैच। पंजाब के मुख्य गेंदबाज मोहम्मद शमी, मुजीबुर रहमान और इंद्री टाई। शमी, रहमान और टाई के रूप में किंग्स के पास शानदार गेंदबाजी आक्रमण है। केकेआर के खिलाफ मुजीब को रेस्ट दिया गया था, लेकिन मोहाली में मुजीब की वापसी तय है। शमी टाई के साथ डेथ ओवर्स में शानदार गेंदबाज हैं। टारी के उम्मीद है कि वह आगामी मैच में अहम भूमिका निभाएंगे। Kings XI Punjab का संभावित playing sheet: Ravichandran Ashwin, Mohammed Shami, Mujeeb Ur Rahman, KL Rahul, Chris Gayle, Mayank Agarwal, Sarfaraz Khan, Andrew Tye.
डेविड मिल, मनदीप सिंह और सैम कुरेन। कैसा रहा अब तक मुंबई का परफॉर्मेंस? मुंबई इंडियंस अपना पहला मैच दिल्ली कैपिटल्स से सैंतीस रन से हार गई थी, लेकिन दूसरे मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को हराकर उन्होंने वापसी करते हुए अंक हासिल किए। मुंबई के मुख्य बल्लेबाज रोहित शर्मा, क्विंटन डी कॉक और युवराज सिंह। टीम के कप्तान रोहित शर्मा और डिकॉक अच्छी फॉर्म में हैं, हालांकि अभी तक दोनों के बीच चौवन रन की ओपनिंग पार्टनरशिप हुई है। इसमें डिकॉक ने 20 गेंदों पर 23 रन बनाकर सहायक की भूमिका निभाई और रोहित ने आक्रामक अंदाज में खेलते हुए 33 गेंदों पर 48 रन बनाए। इस मैच में भी दोनों अपनी फॉर्म जारी रखना चाहेंगे। आरसीबी के खिलाफ युवराज ने 12 गेंदों पर 23 रन बनाकर अपनी क्षमताओं का परिचय दिया, जबकि सूर्यकुमार यादव ने भी पिछले मैच में 24 गेंदों पर 38 रन की पारी खेली। ओपनरों के असफल हो जाने के बाद यह रन बनाने की जिम्मेदारी उठाएंगे। मुंबई के मुख्य गेंदबाज जसप्रीत बुमराह, लसित मलिंगा और मिशेल मैक्लेघन। IPL 2019 RCB vs MI match के बाद गुस्से में अंपायर रूम में घुसे विराट, कहे अपशब्द। मिशेल मैक्लेघन और जसप्रीत बुमराह ने पिछले मैच में तीन विकेट शेयर किए थे। मुंबई इंडियंस चाहेगी कि ये दोनों गेंदबाज Kings XI पंजाब के विकेट जल्दी निकाले। मयंक मार्कंडे की नपीतोली गेंदबाजी मुंबई के लिए गेंदबाजी के विकल्प खोलती है। मोहाली की पिच पर लसित मलिंगा भी पंजाब के बल्लेबाजों को तंग कर सकते हैं। मुंबई इंडियंस का संभावित playing sheet: Rohit Sharma, Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Yuvraj Singh, Kieron Pollard, Hardik Pandya, Krunal Pandya, Mitchell McClenaghan, Mayank Markande, Lasith Malinga और जसप्रीत बुमराह।